Naagin 6 और प्रतीक के फैंस के लिए एक बड़ी खबर सामने आ रही है। Naagin 6 में बड़ा ट्विस्ट आ रहा है, बड़ा जनरेशन लीप आ रहा है पूरे के पूरे 20 साल का, जहां पे ऋषभ और प्रथा की बेटी यानी प्रार्थना के ऊपर पूरी तरीके से स्टोरी बेस्ड होने वाली है, जिसका रोल खुद तेजस्वी ही करने वाली है। लेकिन उसी के साथ साथ प्रथा की बहन होगी जिसका नाम है अनमोल, यानी कि, अ, अमनदीप और तेजस्वी, इन दोनों को हम देखने वाले हैं in Naagin 6 post the leap. लेकिन जो लीड हीरो की बात हो रही है, मैं आपको बता दूं कि खबरें, अ, इस तरीके से आ रही है कि 99% Pratik Sehajpal हो चुका है कंफर्म और प्रतीक को हमें देखने मिलने वाला है इन Naagin 6। अभी तक ये जानना बाकी है, ये सामने आना बाकी है कि क्या वो अमनदीप के अपोजिट पेयर्ड होंगे या फिर तेजस्वी प्रकाश के। इसके ऊपर कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन 99% ये कंफर्म हो चुकी है अब खबर कि Pratik Sehajpal जो शॉर्टलिस्ट हुए थे अब हो गया है कंफर्म। इनफैक्ट उनका एक रिसेंट रील सोशल मीडिया पर अपलोड हुआ है, जिसके चलते कई सारी बातें जो है होना शुरू हो गया है। और अगर सोर्सेज की माने तो ये Pratik Sehajpal का फोटोशूट था उनके लुक को लेकर, जहां पे उनके लुक को इंट्रोड्यूस किया जाने वाला है, उनके कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया जाने वाला है। So this is the look that has been finalised और उनका फोटोशूट हुआ है। आपको ये रील दिखा भी देते हैं जो फिलहाल काफ़ी वायरल भी होने लग गया है। सो, प्रतीक ने अपने सोशल मीडिया पर ये रील अपलोड किया है, आप देख सकते हो यहाँ पे प्रतीक जो है अपना लुक सेट करते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर खबरों की माने तो बेसिकली उनका ये वाला जो लुक है, अ, वो Naagin 6 के लिए उनका, अ, फोटोशूट का लुक है, लुक टेस्ट हो रहा है यहाँ पे। और, अ, ये जो है हमें बहुत जल्द प्रतीक देखने मिलने वाले हैं इन Naagin 6। अम, अभी तक इसके ऊपर कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, बट अगर खबरों की माने 99% कंफर्म हो चुका है। और, अ, ये जो, अम, वीडियो, अ, प्रतीक ने अपलोड किया, यहाँ पे कैप्शन में लिखते हैं मुझ पर रहम खुदा का करम, इस तरीके से कहते हुए त्रिशूल का इमोजी डाल रहे हैं। सो क्या त्रिशूल का इमोजी जो है Naagin 6 का, अ, अ, यू नो, एक, एक सिंबल है। नाग अगर डाल देते तो एकदम ऑब्वियस हो जाता, लेकिन शिवजी, अ, ऑफ कोर्स Naagin 6 में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अ, शिवजी, अ, की भक्त होती है नागिन, तो क्या त्रिशूल डालकर उनका कहने का ये मतलब है कि Naagin 6 की बात हो रही है। सोशल मीडिया पर इसी को लेकर चर्चा शुरू हो चुकी है। क्या कुछ कहना चाहोगे इस पर? What's your take on it? Let me know in the comment section. And would you want, uh, Pratik to be a part of Naagin 6? And अगर Naagin 6 में आए तो अमनदीप या तेजस्वी किसके अपोजिट देखना पसंद करोगे? लिखना मत भूलिए। See you soon.